Zimbabwe versus Ireland दूसरा टी ट्वेंटी मैच। दोस्तों ये जो दूसरा टी ट्वेंटी मैच है ना, इसमें कौन से ऐसे बैट्समैन हैं जो सबसे ज़्यादा रन बनाएगा ये जानना जरूरी है, क्योंकि जो पहला मैच था ना उसमें जो मैच हुआ काफ़ी ज़्यादा लो स्कोरिंग हुआ और फिर से उसी मैदान पे Harare Sports Club Harare पे खेला जाएगा। तो क्या फिर से लो स्कोरिंग होगा, क्या फिर से मतलब कम बल्लेबाजों को रखना है, तेज़ गेंदबाजों को ज़्यादा रखना है, क्योंकि पहले मैच में तो तेज़ गेंदबाजों ने ज़बरदस्त गेंदबाजी करे। तो फिकर नोट, आज की वीडियो हम ये जानेंगे जो आयरलैंड वर्सेस जिम्बाब्वे का दूसरा टी ट्वेंटी मैच खेला जाएगा ना, इसमें कौन से ऐसे बल्लेबाज है जो सबसे ज़्यादा रन ठोकेगा, कौन से ऐसे गेंदबाज है जो सबसे ज़्यादा विकेट निकालेगा। इसके अलावा ना मैं आपको एक ड्रीम इलेवन की ज़बरदस्त वीडियो बना के भी दूंगा। और ये जो मैच है पता है ना, हरारे स्पोर्ट हरारे में खेला जाएगा, तो यहाँ के पिच का बिहेवियर क्या होगा, कंडीशन क्या होगी, कितना स्कोर बनेगा, क्या वो चेज होगा या फिर डिफेंड होगा, इसे भी हम जानेंगे आज के इस वीडियो में। और यहाँ के मैदान पे कौन सी टीम बढ़िया परफॉर्मेंस करेगी और जीत का झंडा गाड़ेगी ये भी जानेंगे। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ना, जब इंपॉर्टेंट वीडियो होती है तो जल्दी से मैं स्टार्ट कर देता हूँ। तो आप भी ऐसा करो, जल्दी से भाई के चैनल को ना सब्सक्राइब कर डालो, क्योंकि आपको ही पता है मैं कोई हीरो या सेलिब्रिटी थोड़ी ना हूँ यार, आपके जैसे आपके बीच का रहने वाला आपका अपना ही भाई हूँ, तो आपको ही सपोर्ट करना पड़ेगा, कोई बाहर से नहीं आएगा। और करना क्या है, कुछ भी नहीं करना, बस चैनल को सब्सक्राइब करना, इतना तो कर ही सकते हैं ना। और अगर आपको सभी मैचों में फ़ायदे में रहना है तो मेरा टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि जिन लोगों ने ज्वाइन किया वो बहुत ही फ़ायदे में है, तो आप पीछे क्यों हो, आप भी ज्वाइन करो, सभी मैचों में फ़ायदा उठाओ। बस एक चीज़ का ध्यान देना है, फेक से बचना है, क्योंकि मेरे नाम पे ना बहुत ज़्यादा नकली टेलीग्राम चैनल बना लिए गए, इसलिए इधर उधर और कहीं से ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, बस वहीं से ज्वाइन कर दो। सबसे पहले हम ना यहाँ पे दोनों टीमों की Playing XI डिस्कस करते हैं। जिम्बाब्वे की बात करें तो ये बिल्कुल सेम रहने वाली है जो पिछले मैच में थी। आयरलैंड की बात करें तो इनकी भी बिल्कुल सेम रहने वाली है, कोई भी चेंज ना करेंगे। आगे Playing XI अब जानते हैं इसमें से कौन चलेगा, कौन हो जाएगा फ्लॉप, मतलब फिर से साबित होगा। लेकिन उससे पहले ना थोड़ा सा पिच का बिहेवियर, कंडीशन एंड रिकॉर्ड्स भी तो जान लेते हैं। तो Harare Sports Club Harare में अभी तक टी ट्वेंटी के 35 मैच खेलेगा, जिसमें से 22 मैच में क्या हुआ टारगेट डिफेंड, 13 मैच में क्या हुआ टारगेट चेज। मतलब यहाँ के मैदान पे ज़्यादा मैचों में क्या होता है, टारगेट डिफेंड होता है। एवरेज स्कोर यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का 156, 156 रन, मतलब लो स्कोरिंग या फिर मीडियम स्कोरिंग मैच होते हैं। ऐसे मैदान पे ना ज़्यादा गेंदबाजों को अपनी फैंटेसी क्रिकेट की टीम में रखना होता है, तेज़ गेंदबाज रखने होते हैं या स्पिन गेंदबाज रखने होते हैं, वो मैं ना आपको आगे बताऊंगा। टारगेट चेज की बात करें तो 152, 152 के नीचे स्कोर बनेगा तो 10 मैच में से 8 मैच में टारगेट चेज हो सकता है। टारगेट डिफेंड की बात करें 168, 168 पर स्कोर बनेगा तो 10 मैच में से 8 मैच में टारगेट डिफेंड हो सकता है। 152 से 168 के बीच में स्कोर होगा तो आप समझ जाना जो मामला है ना ये तो बराबरी का आ गया, चेज भी हो सकता है और डिफेंड भी हो सकता है। इस मैदान का जो हाईएस्ट स्कोर है फर्स्ट इनिंग का दो सौ उनतीस रन, जो कि टीम ऑस्ट्रेलिया के नाम पर है। लोएस्ट स्कोर है फर्स्ट इनिंग का 99 9 विकेट, जो कि टीम जिम्बाब्वे के नाम पर है। और यहाँ के मैदान पे जो हाईएस्ट टोटल चेज हुआ 193, जिसे बांग्लादेश ने जिम्बाब्वे के सामने 2021 में किया था। लोवेस्ट टोटल डिफेंड की बात करें 118 रन, जिसे जिम्बाब्वे ने पाकिस्तान के सामने 2021 में किया था। स्कोरिंग पैटर्न की बात करें तो 150 के नीचे फर्स्ट इनिंग में 15 बार स्कोर बन चुका है, 150 से एक के बीच में। फर्स्ट इनिंग में सेवन टाइम स्कोर बन चुका है 170 से 189 के बीच में। फर्स्ट इनिंग में सेवन टाइम स्कोर बन चुका है 190 या इससे ज़्यादा फर्स्ट इनिंग में सिक्स टाइम स्कोर बन चुका है। तो स्कोरिंग पैटर्न देखने के बाद क्या लग रहा है, यही लग रहा है ना, यहाँ पे जो मैच होता है या तो लो स्कोरिंग या तो मीडियम स्कोरिंग होता है। हाई स्कोरिंग की बात करें वो कभी कभी होता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि यहाँ का जो सरफेस है ना, ग्रोथ है, जो तेज़ गेंदबाज है ना, जो उनकी बॉल होती है उनको काफ़ी ज़्यादा स्विंग मिलती है सीम के साथ, तो बल्लेबाजी करना थोड़ा सा यहाँ पे मुश्किल होता है। हालांकि यहाँ की जो कंडीशन है ना वो बैटिंग कंडीशन है, लेकिन पाँच छः सात ओवर के बाद जब बॉल की शाइनिंग थोड़ी सी खत्म हो जाती है ना, तब बॉल थोड़ा सा बैट पे आना स्टार्ट करता है। तो इससे क्या साबित हुआ, इससे ये हुआ जो तेज़ गेंदबाज शुरू में गेंदबाजी करते हैं, स्विंग करवाते हैं, उनको आपको अपनी फैंटेसी क्रिकेट की टीम में रखना है। बाकी जो बल्लेबाज शुरू में बल्लेबाजी करने आते हैं और सीम के सामने फंसते हैं तो उनसे ना आप थोड़ा सा बच के रहें। बाकी जो मिडिल ऑर्डर में बल्लेबाजी करने आते हैं या जो ऑलराउंडर्स होते हैं उनको ना आप अपनी फैंटेसी क्रिकेट की टीम में जरूर रखें, क्योंकि यहाँ के पिच पे जो ऑलराउंडर्स है या जो मिडिल ऑर्डर के बल्लेबाज है ना, वो आपको काफ़ी ज़्यादा काम में आएंगे। और अगर हम यहाँ की बाउंड्री लेंथ की बात करें, थोड़ा सा मीडियम है ना, बहुत बड़ी कह सकते हैं ना बहुत ज़्यादा छोटी कह सकते हैं। तो जब ऐसा कुछ होता है ना, जो स्पिनर्स गेंदबाज है जो विकेट के पीछे भागते हैं उनको भी विकेट मिलता है। आई थिंक अब एक एक प्लेयर के बारे में जान ही लेते हैं जिसका आप कर रहे हो इंतजार। तो सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पर टडीवान से मरुमानी की। तो भाई लोग टडीवान से मरुमानी ना आज के मैच में पाँच दस या पंद्रह बना के निपट जाएंगे, तो आप ना इनसे थोड़ा सा बच के रह सकते हैं। क्रेग एरविन की बात करें, इनको ना जो आयरलैंड की टीम है काफ़ी ज़्यादा पसंद है। 296 दो सौ छियानबे रन बना चुके हैं किसके, आयरलैंड के सामने। मुझे लगता है आज के मैच में ना 40-50 रनों की पारी खेलेंगे, तो आप इनको ना अपनी टीम में जरूर रखें, हो सके तो कैप्टन एंड वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं। वेस्ली मधवीर की बात करें तो इनको जो हरारे का मैदान है ना ये काफ़ी ज़्यादा पसंद है। तेरह मैच खेला, तीन सौ पिचहत्तर रन बनाए। आप बोलेंगे तेरह मैच तीन सौ पिचहत्तर बनाए, बोले पसंद है भाई साहब, हो जाता है किसी किसी मैच में फ्लॉप हो जाता है, लेकिन अक्सर जो हरारे के मैदान है ना यहाँ पे पच्चीस तीस चालीस रन बना ही डालते हैं। कौन, वेस्ली मधवीर। तो मुझे लगता है इनको भी ना आपको अपनी टीम में रखना चाहिए। मुझे लगता है आज के मैच में ना ये भी चालीस पचास रनों की पारी खेल सकते हैं, तो इनको अपनी टीम में रखें, हो सके तो कैप्टन एंड वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं। गैरी बैलेंस की बात करें तो I think Gary balance आज के मैच में नहीं चलेंगे, फ्लॉप हो जाएंगे, तो गैरी बैलेंस से ना आप थोड़ा सा यहाँ पे बच के रह सकते हैं। और अगर हम यहाँ पे सीन विलियम्स की बात करें तो सीन विलियम्स ने आखिरी के दस मैच में वन नाइनटी वन, एक सौ इक्यानबे बनाए, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं होता, लेकिन मुझे लगता है आज के मैच में ना पच्चीस तीस या चालीस रनों की पारी खेल सकते हैं। कौन, सीन विलियम्स। तो आपको ना इनको अपनी टीम में रखना चाहिए। रियान बर्ले की बात करें, आखिरी के दस मैच में एक सौ तिरसठ रन बनाए, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं होता, लेकिन जो हरारे का मैदान है ना यहाँ पे इन्होंने अभी तक चौदह मैच खेला और उन चौदह मैचों में दो सौ सोलह बनाए, हालांकि बहुत अच्छा नहीं होता, लेकिन मुझे लगता है आज के मैच में ना रियान बर्ले बीस पच्चीस रन की आपको बल्लेबाजी करके देंगे। और इसके अलावा हो सकता है आपको गेंदबाजी करने आए एक आधा विकेट भी निकाल लें या दो विकेट भी निकाल सकते हैं। कौन, रियान बर्ल। तो आपको ना इनको भी अपनी टीम में रखना चाहिए, हो सके तो कैप्टन एंड वाइस कैप्टन भी कर देना चाहिए।
और अगर हम यहाँ पे क्लाइव मडांटे की बात करें तो आई थिंक क्लाइव मडांटे आज के मैच में ना चलेंगे, फ्लॉप हो जाएंगे, तो आप ना इनसे बच के रह सकते हैं। ब्राड इवेंट्स की बात करें, मुझे लगता है आज के मैच में जो ब्राड इवेंट्स होंगे ना जबरदस्त गेंदबाजी करेंगे, किफायती होंगे, दो तीन विकेट निकालेगा कौन, ब्राड इवेंट्स, तो आपको ना ब्राड इवेंट्स को अपनी टीम में रखना है। वेलिंगटन मसकज़दा की बात करें तो इनको ना एक या दो विकेट मिलेगा, किफायती होंगे, तो वेलिंगटन मसकज़दा को भी आपको अपनी टीम में रखना है। रिचर्ड नगारवा की बात करें, जिन्होंने आखिरी के नौ मैच में ग्यारह विकेट चटकाए, कौन, रिचर्ड नगारवा, लेकिन मुझे लगता है आज के मैच में इनको एक आधा विकेट तो मिलेगा, लेकिन इसके साथ साथ ना ये थोड़ा सा महंगे होंगे, तो रिचर्ड नगारवा से ना आप थोड़ा सा बच के रह सकते हैं। टेंडई चटारा की बात करें, आई थिंक इनको भी एक आधा विकेट मिल सकता है, लेकिन इसके साथ थोड़ा सा महंगे होंगे कौन, टेंडई चटारा, तो आप ना इनसे भी थोड़ा सा बच के रह सकते हैं। और अगर यहाँ पे लुइक जोंगवे को Playing XI में मौका मिला, जिन्होंने हरारे के मैदान पे चौदह मैच खेला, तेईस, तेईस विकेट चटकाए, मतलब जो लुइक जोंगवे है ना इनको हरारे का जो मैदान है काफ़ी ज़्यादा पसंद है। अगर ये खेलेंगे तो ज़बरदस्त गेंदबाजी करेंगे, दो या तीन विकेट निकालेंगे और किफ़ायती भी होंगे। तो अगर लुइक जोंगवे Playing XI में होंगे तो आपको इनको अपनी टीम में रख लेना है। एंड्रू बालबर्नी की बात करें तो आखिरी के दस मैच में एक सौ बयासी, एक सौ बयासी रन बनाए, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छा तो नहीं कह सकते, लेकिन मुझे लगता है आज के मैच में ये ना अच्छा करेंगे, चालीस पचास रनों की पारी खेलेंगे। कौन, एंड्रू बालबर्नी, तो इनको ना आपको अपनी टीम में रखना है, हो सके तो कैप्टन एंड वाइस कैप्टन भी कर देना है। और अगर हम यहाँ पे रोस एडेयर की बात करें तो आई थिंक मुझे लगता है रोस एडेयर आज के मैच में ना चलेंगे, पाँच दस पंद्रह बना के निपट जाएंगे। कौन, रोस एडेयर, तो रोस एडेयर से आप ना थोड़ा सा बच के रह सकते हैं। स्टेफन दुहानी की बात करें तो आई थिंक स्टेफन दुहानी भी आज के मैच में ना चलेंगे, पाँच दस या पंद्रह बीस पच्चीस बस ऐसे ही, बस इससे ज़्यादा ना बना पाएंगे। तो अगर बीस पच्चीस बनाते तो ठीक ठाक है, लेकिन मुझे लगता नहीं है कि बना पाएंगे, तो आप ना इनसे भी थोड़ा सा बच के रह सकते हैं। वहीं अगर हम बात करें यहाँ पे हैरी टेक्टर की, तो मुझे लगता है हैरी टेक्टर ना आज के मैच में जबरदस्त बल्लेबाजी करेंगे चालीस पचास रनों की, तो इनको ना आपको अपनी टीम में रखना है, हो सके तो इनको भी कैप्टन एंड वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं। जॉर्ज डॉकरेल की बात करें तो मुझे लगता है जॉर्ज डॉकरेल ना आज के मैच में ऑलराउंडर परफॉर्मेंस देंगे, मतलब एक आधा विकेट निकालेंगे और बीस पच्चीस रन बना के भी देंगे, तो आप ना जॉर्ज डॉकरेल को भी आपको अपनी टीम में रखना चाहिए। कुर्तीज कैम्फर की बात करें तो मुझे लगता है तीस चालीस रनों की ना ताबड़तोड़ पारी खेलेंगे। कौन, कुर्तीज कैम्फर, तो कुर्तीज कैम्फर को भी आपको अपनी टीम में रखना चाहिए। ग्रेट डेनले की बात करें जिन्होंने आखिरी के दस मैच में नौ विकेट चटकाया, मुझे लगता है आज के मैच में ना ये बढ़िया गेंदबाजी करेंगे, एक या दो विकेट निकालेंगे, इसके साथ साथ ना ये किफ़ायती भी होंगे, तो इनको आपको अपनी टीम में रखना चाहिए। मार्क एडेयर की बात करें, आखिरी के दस मैच में दस विकेट चटकाए, लेकिन जो जिम्बाब्वे की टीम है ना इनको काफ़ी ज़्यादा पसंद है। जिम्बाब्वे के सामने ये ना चौदह विकेट चटका चुके हैं। कौन, मार्क एडेयर। और मुझे लगता है आज के भी मैच में ना ये ज़बरदस्त गेंदबाजी करेंगे, किफ़ायती रहेंगे और दो तीन विकेट निकालेंगे, तो आपको ना इनको अपनी टीम में रखना चाहिए। फियोन हैंड की बात करें तो फियोन हैंड थोड़ा सा महंगे साबित होंगे, विकेट एक आता मिल सकता है लेकिन महंगे साबित होंगे, तो आप ना इनसे थोड़ा सा बच के रह सकते हैं। बैरी मैककार्थी की बात करें, ये किफ़ायती होंगे लेकिन विकेट ना मिलेगा, विकेट मिलेगा तो एक आता मिलेगा, लेकिन किफ़ायती रहेंगे, तो आप ना इनसे भी थोड़ा सा बच के रह सकते हैं। बाकी अगर हम यहाँ पे लॉर्कन टकर की बात करें, अगर वो Playing XI में होते हैं, जिन्होंने आखिरी के नौ मैच में दो सौ बाईस रन बनाए, अगर लॉर्कन टकर खेलेंगे तो जबरदस्त पारी खेलेंगे, तीस चालीस रनों की तेज तर्रार, तो अगर लॉर्कन टकर होंगे तो आपको उनको अपनी टीम में रखना चाहिए। तो भाई लोग हमने ना यहाँ पे सभी प्लेयर्स के बारे में जान लिया किनकी परफॉर्मेंस अच्छी हो सकती है और कौन हो सकता है फ्लॉप। तो उम्मीद है ना इस वीडियो से आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी फंटासी क्रिकेट की टीम बनाने में। बाकी अगर आप मेरी टीम का इंतजार कर रहे हैं तो भाई साहब ये रही मेरी टीम। ये जो मैंने टीम बनाई है ना बहुत ही ज़्यादा एनालिसिस करने के बाद बनाई। होता क्या वो सारी एनालिसिस मैं ना वीडियो में भी कर सकता हूँ, लेकिन वीडियो लंबी हो जाएगी, आप बोर हो जाओगे, मैं थक जाऊँगा, इसलिए मैंने सारी एनालिसिस पहले कर ली, बस आपके लिए परफेक्ट टीम बनाकर दे दी। बाकी अगर आपको इस मैच की दो तीन टीम चाहिए तो आपको करना क्या है, डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहाँ पे लिंक मिल जाएगी टेलीग्राम की। मैच स्टार्ट होने के बीस पच्चीस मिनट पहले ना आपको इस मैच की दो तीन टीम मिल जाएगी, कहाँ पर, मेरे टेलीग्राम पर। तो मेरा टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करें। बस एक चीज़ का ध्यान देना, फेक से बचना है, क्योंकि मेरे नाम पे ना बहुत ज़्यादा नकली टेलीग्राम चैनल बना ली गई, इसलिए इधर उधर और कहीं से ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, बस वहीं से ज्वाइन करें। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी है लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर दो सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में अगले मैच की प्रेडिक्शन के साथ, तब तक के लिए गॉड ब्लेस you.